Hi everyone, this is VersatileAnamika. Welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं ये cleanmakeup look लेके आई हूँ। cleanmakeup look क्या होता है? Nomakeupmakeuplook होता है। तो बहुत ज़्यादा अभी यूट्यूब पे ट्रेंड में है और ये मेकअप रियली सच में बहुत अच्छा भी होता है, क्योंकि मेकअप भी मतलब थोड़ा बहुत करो लेकिन एकदम नेचुरल सा लुक आता है। तो चलिए आज आप लोग के साथ ये शेयर करती हूँ। इसका थोड़ा बहुत टिप्स ट्रिक होता है तो वो आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। ऐसे देखो, मैं इस लुक के साथ शेयर की हूँ। ये फ्रॉक है सिंपल सा ऑक्सीडाइज ज्वेलरी, जो कि कूल लुक देता है समर में। ये Makeup look आप कहीं घूमने जा रहे हो अभी समर के टाइम पे, पहाड़ एरिया में, बीच एरिया में, तो ये फ्रॉक इस डिजाइन में बहुत ही अच्छा लगता है। और ये ज्वेलरी फ्रॉक का अभी जल्द ही वीडियो आने वाला है हमारे चैनल पे, तो ज़रूर आप चेकआउट करना। एंड कैसी लगी आपको ये लुक ज़रूर बताना। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर थोड़ा सा भी आप लोग को पसंद आए, हेल्पफुल रहे, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक।
सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे हम स्किन प्रेप करते हैं। स्किन प्रेप करने के बाद ही आपको कोई भी मेकअप स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं टोनर लगा रही हूँ। आप कोई भी टोनर लगा सकते हो, यहाँ तक कि रोज़ वाटर भी लगा सकते हो, वो भी टोनर की तरह ही वर्क करता है और बेस्ट होता है। एंड इसके बाद मैं ये निविया का मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। आपकी अगर बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो इसके जगह पॉन्ड्स का जेल मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो। अगर नॉर्मल है तो आप निविया लगा सकते हो। वैसे मेरी भी ऑयली है, लेकिन अभी थोड़ा सा ड्राई हो रखा था तो इस वजह से मैं ये लगा ली हूँ, क्योंकि अभी सीज़न ऐसा समर चल रहा है, हवा हवा चलती रहती है तो पता नहीं क्या रूखे सूखे से स्किन हो रहे हैं। तो अच्छी तरह से आपको मॉइस्चराइज करना है स्किन को अपने। वैसे मेरा स्किन टेक्सचर जो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है, बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ है, क्योंकि मैं आजकल स्किन केयर पे ध्यान दे रही हूँ थोड़ा, मतलब इंटरनली भी एंड बाहर से भी स्किन केयर कर रही हूँ, क्योंकि खाने पीने पे भी आपको ध्यान देना होता है जब हेल्दी स्किन चाहिए होता है। यहाँ पे इस बीच में आपको फाइव टेन मिनट का वेट करना होता है। इस बीच में मैं यहाँ पे आईब्रो फिल कर ली हूँ, बिल्कुल लाइट ही करना है क्योंकि Nomakeupmakeuplook है, तो थोड़ा सा शेप दे दी हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसे भी दो चार आईब्रो है तो इस वजह से। एंड यहाँ पे मैं वाव का एलोवेरा जेल ये प्राइमर के जगह पे लगा रही हूँ। आप चाहो तो प्राइमर भी लगा सकते हो, बट ये Nomakeupmakeuplook है तो यहाँ पे ये वर्क कर जाता है वैसे ही वाव का एलोवेरा जेल, और सनस्क्रीन का भी काम कर जाता है। तो इस तरह से मैं पूरे फेस पे डैप डैप करके लगा ली हूँ एंड आइज पे भी लगाई हूँ। अच्छा, अब नेक्स्ट यहाँ पे मैं सिर्फ कंसीलर आज लगाऊंगी अपने फेस पे, कोई फाउंडेशन कोई दूसरा चीज़ नहीं लगाऊंगी, ओनली कंसीलर। ये मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर है, ये बहुत मतलब थिन है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। फाउंडेशन क्या करता है, हैवी मतलब वो देता है। जब भी आपका अगर हेल्दी स्किन है तो आपके फेस पे इसी तरह का मेकअप चाहिए होता है। अगर आपका डैमेज स्किन है तो आपके फेस पे थोड़ा हैवी मेकअप चाहिए होता है। तो मेरे स्किन पे ऐसा ही मेकअप सूट करता है। मैं कभी भी खुद के लिए जब मेकअप करती हूँ तो मैं ऐसा ही Nomakeupmakeuplook मुझे पसंद है। तो इसे थोड़ा बिल्कुल लाइट लाइट में लगाई हूँ यहाँ पे। जो लोग ये यूज कर रहे होंगे उन्हें पता होगा तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा लगता है। तो मैं लगा ली हूँ पूरे में एंड ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से, क्योंकि नेचुरल रखना है तो ब्यूटी ब्लेंडर से ही आपको ब्लेंड करना है।
अच्छी तरह से आपको ब्लेंड कर लेना है। देख रहे हो आप, नेचुरल लुक ही देता है, जैसे लगता है हमारा स्किन ही मतलब थोड़ा सा टेक्सचर इम्प्रूव हुआ है, ऐसा नहीं है कि कुछ थोपा गया है, थिक सा लगाया गया है। चा ऑप्शनल है, चाहो तो इसके जगह पे आप कोई बीबी क्रीम भी, सीसी क्रीम भी लगा सकते हो यहाँ पे। एंड मैं यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्टोर तो करना होता है, पूरा फेस मेरा गोल गोल सा दिख रहा है तो चीजल बनाने के लिए तो थोड़ा सा कॉन्टोर स्टिक ये नायका का है, ये ऑप्शनल है, आप यूज कर सकते हो यहाँ पे। तो मैं थोड़ा बिल्कुल लाइट की हूँ, देख रहे हो आप, फोर हेड जॉ लाइन इधर सब मैं नहीं की हूँ, ओनली थोड़ा सा नोज को मतलब सेप दी हूँ एंड चीक बोन को थोड़ा सा मतलब शैडो दी हूँ कि चीजल दिखे हमारा फेस। और <clears throat> इसके बाद देख लो आप, बिल्कुल पता नहीं पड़ रहा है ना। इसके बाद मैं यहाँ पे आज लिक्विड ब्लश जो होता है चिक टिंट वो लगा रही हूँ यहाँ पे, तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा, क्योंकि ये नेचुरल लुक देता है आपको, तो नो Makeup मेकअप लुक है, लेकिन ब्लश का तो अभी इतना ट्रेंड है बहुत ज़्यादा, तो इसे मैं फिंगर की टिप से ही डैप डैप करके आपको ब्लेंड कर लेना है अच्छी तरह से। देख लो मैं नोज पे भी थोड़ा मतलब ब्लश नोज पे भी बहुत पसंद आता है मुझे, खुद ही रेड रेड सा बहुत पसंद है। ऐसे मैं धूप में जाती हूँ या मतलब किचन में खाना बनाती हूँ तब मेरा चीक जो है और नोज ऐसे ही हो जाता है, क्योंकि मेरा स्किन मतलब थोड़ा इसी टाइप का है, सेंसिटिव है, तो रेड रेड सा हो जाता है। देख लो आप कितना अच्छा। एंड इसके बाद आई मेकअप की बारी आई, तो काजल तो लगाना नहीं है, वो नो Makeup मेकअप लुक नहीं दिखेगा, हार्श दिखेगा, मतलब लगेगा कि हाँ लगा रखे। तो यहाँ पे मैं काजल आईलिड पे आईलाइनर की तरह अप्लाई कर ली हूँ। एंड एक ब्रश लेके आपको देख रहे हो ये फ्लैट ब्रश लेना है आपको एंड उसे स्मच कर लेना है। काफ़ी मतलब अच्छा लुक आता है। एंड ऑक्सीडाइज ज्वेलरी जब भी पहनो तो ऐसा स्मच करके काजल लगाओ, बहुत प्यारा लगता है। मेरे मतलब फेस पे ऐसा स्मच वाला काजल लुक मतलब बहुत ज़्यादा जचता है, मुझे खुद को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इसे मैं कर ली हूँ दोनों आइज में, बिल्कुल टू मिनट में हो गया मेकअप, मतलब टू मिनट में नहीं लेकिन फाइव मिनट में पूरा मेकअप हो गया, क्योंकि यहाँ पे तो कैमरे के हिसाब से करना पड़ता है देख देख के, इसलिए यहाँ पे नीचे मैं लोअर वाटर लाइन के नीचे ब्राउन कलर का आई शेडो ली हूँ एंड उसे स्मज कर रही हूँ। थोड़ा स्मोकी लुक दे रहा है एंड काजल नहीं लगा रखे हैं तो ऐसा नहीं सूना सूना सा नहीं लग रहा है। इसके बाद मस्करा तो आपको अप्लाई करना ही है, फॉल्सिस नहीं यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन मस्करा अच्छी तरह से अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पे ब्लू हेवन का ये मस्करा है, काफ़ी बजट फ्रेंडली है, अच्छा है, आप ट्राई कर सकते हो, जो भी बिगनर्स हो या ऐसे भी, मतलब अच्छा है ये मस्करा। डेली आपको अगर वाटरप्रूफ नहीं यूज नहीं करना चाहिए तो डेली वेज के लिए काफ़ी अच्छा है ये। लोअर वाटर लाइन पे बिल्कुल हल्का हल्का सा मस्करा अप्लाई कर रही हूँ मैं यहाँ पे, ताकि मतलब पता ना पड़े कि हाँ अप्लाई की हूँ, लेकिन अच्छा लगे आई। तो इसके बाद मैं लिपस्टिक जब भी लगाती हूँ, मुझे लिप लाइनर लगाना मतलब बिना उसके लिपस्टिक अच्छा नहीं लगता है, एक शेप देना चाहिए। मैं सबको ये बताऊंगी कि थोड़ा क्लीन शेप आता है। इसके बाद मैं लिपस्टिक, वो क्लिप स्किप हो गया था, लिपस्टिक यहाँ पे नॉर्मल ही अप्लाई की थी मैं।
एंड उससे मैट बनाने के लिए और थोड़ा नेचुरल बनाने के लिए यहाँ पे आपको एक टिश्यू लेना है एंड उससे इस तरह से आपको कर लेना है। इतना अच्छा एकदम मैट लुक देगा, कितना भी देर रखो, खाओ पियो, कुछ करो, स्मच नहीं होगा। सो गाइज ये रही मेरी फाइनल लुक। ये हेयर स्टाइल अभी शॉर्ट वीडियो में डालूंगी। एंड ये ज्वेलरी जो है, ज्वेलरी की एंड ड्रेस की जल्द ही, ज्वेलरी की तो आ चुकी है मेरे चैनल पे, ड्रेस की जल्द ही आएगी वीडियो, तो ज़रूर आप लोग देखना। एंड बहुत बजट फ्रेंडली है, तो ट्राई ज़रूर करना। सो गाइज ये रही मेरी फाइनल लुक। आई होप आप लोग को पसंद आई हो। पसंद तो ज़रूर आई होगी, तो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड पॉसिबल हो तो फ्रेंड फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। गाइज मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुद का ख्याल रखें। Bye bye.